हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज का टॉपिक है पिटवा लोहे का निर्माण। class-12 Chemistry NCERT में चैप्टर सिक्स चल रहा था और इसके पहले हमने आपको बात्य भट्टी के बारे में समझाया था प्यारे बच्चों, जिसे आप लोगों ने देखा होगा। बात्य भट्टी का नामांकित चित्र, ढलवा लोहे कैसे बनाते हैं, ये चीज़ आपने सीखा। अब यदि हम पिटवा लोहा बनाते हैं तो ढलवा लोहा का प्रयोग करते हैं। ढलवा लोहा प्यारे बच्चों थोड़ा सा जो पिटवा लोहे से है वो कम शुद्धतम रूप होता है। जो आपका पिटवा लोहा है वो सबसे शुद्ध माना जाता है। ये कार्बन की परसेंटेज के आधार पर लोहे को तीन भागों में बांटा गया है, पिटवा लोहा, ढलवा लोहा और प्यारे बच्चों आपका आता है इस्पात। तो इनमें कार्बन की परसेंटेज के आधार पर होता है। तो बिल्कुल सिंपल है, बहुत आसान है पिटवा लोहे का निर्माण। आपको क्या करना है कि एक परावर्तनी भट्टी लेना है और इस परावर्तनी भट्टी में एक आपका प्यारे बच्चों ईंधन कक्ष होगा जहां से ईंधन जलाया जाता है, समझ रहे ना। जब ईंधन जलाया जाता है प्यारे बच्चों तो यहाँ से आपको गर्म गैस प्राप्त होती है और यही जो गर्म गैस है मुख्य रूप से क्रिया में है ना भाग लेती है। जैसे हमने ढलवा लोहे को गर्म करके, यानी ढलवा लोहे को अपने इस पे रखा परावर्तनी भट्टी में, तो ऑलरेडी ये गर्म गैस के प्रभाव से प्यारे बच्चों ये क्या हो जाता है, द्रवित अवस्था में हो जाता है। अब ढलवा लोहा में क्या क्या अशुद्धि होती है? कार्बन की अशुद्धि हो सकती है, सिलिकॉन की अशुद्धि होती है, मैंगनीज की अशुद्धि होती है, फास्फोरस की अशुद्धि होती है। तो ये अशुद्धियां होती हैं। लेकिन जब गर्म करते हैं तो जो आपका भट्टी है, भट्टी के अंदर वाले सतह पर होता है फेरिक ऑक्साइड का अस्तर लगा रहता है। क्या? फेरिक ऑक्साइड, यहाँ पर फेरिक ऑक्साइड का अस्तर लगा रहता है। तो ये जो फेरिक ऑक्साइड का अस्तर है वो इसमें जो भी अशुद्धियां हैं उसको ऑक्सीकृत कर देता है और हमें जो ढलवा लोहा है उससे शुद्ध पिटवा लोहा प्राप्त हो जाता है। बस इतना ही है, कुछ भी नहीं है। मैंने क्या कहा, एक परावर्तनी भट्टी, ढलवा लोहा को एक परावर्तनी भट्टी में लेकर गर्म करेंगे। ये आपका यहाँ पर जो पिघला हुआ लोहा है इसमें प्यारे बच्चों हम रखते हैं क्या, इसमें रखते हैं ढलवा लोहा को, है ना। इन ढलवे लोहा को यहाँ पर रखते हैं और गर्म करते हैं तो ऑलरेडी ये द्रवित हो जाता है। और जो परावर्तनी भट्टी होती है उसके आंतरिक सतह पर लगाता है फेरिक ऑक्साइड, जो कि इस ढलवे लोहे में उपस्थित कार्बन है, सिलिकॉन है और मैंगनीज है, फास्फोरस आदि के अशुद्धियों को ऑक्सीकृत कर देता है और गाला के रूप में यानी धातुमल के रूप में अलग कर देता है। सिंपल है, ठीक है, चीजें क्लियर है ना। तो पिटवा लोहा बनाने के लिए एक परावर्तनी भट्टी का प्रयोग करेंगे, जिसमें अपन क्या करते हैं, ढलवा लोहे को रखते हैं, गर्म करते हैं और इसके अंदर वाले सतह पर प्यारे बच्चों फेरिक ऑक्साइड का अस्तर होता है जो कि अशुद्धियों को ऑक्सीकृत करता है। बस सिंपल है। तो लिखना कैसे है आपको पूरा विधिवत मैं यहाँ पर बताऊंगा ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। तो ढलवा लोहे को एक परावर्तनी भट्टी में लेकर गर्म करते हैं, भट्टी के अंदर फेरिक ऑक्साइड का अस्तर होता है जो कि ढलवा लोहे में उपस्थित कार्बन है, सिलिकॉन है, मैंगनीज है, फास्फोरस है आदि को ऑक्सीकृत कर देता है। समझ गए ना। यानी ढलवा लोहा में चार अशुद्धियां हैं, कार्बन, मैंगनीज, फास्फोरस है ना, और आपका सिलिकॉन, तो ये चारों अशुद्धियों को ऑक्सीकृत करता है। तो ये आपका हो गया डायग्राम। डायग्राम तो आसानी से बना सकते हैं, ये परावर्तनी भट्टी है। आगे देखें थोड़ा सा, जो कार्बन है वो मोनोऑक्साइड द्रवित धातुओं में से बुदबुदाहट के साथ निकल जाती है, यानी ढलवा लोहा में जो कार्बन है वो कार्बन मोनोऑक्साइड के रूप में बदलता है और मैग्नस ऑक्साइड से क्रिया करके धातुमल बना लेती है तथा फास्फोरस पेंटा ऑक्साइड फेरिक ऑक्साइड में है ना क्रिया करके धातुमल बनाता है। कहने का मतलब जो भी प्यारे बच्चों आपका कार्बन है, सिलिकॉन है, मैंगनीज है, फास्फोरस है, ये ऑक्सीकृत होता है और ऑक्सीकृत होने के बाद उनमें आपस में भी क्रिया होती है और आपस में क्रिया करने के बाद प्यारे बच्चों ये बना लेते हैं क्या, धातुमल बना लेते हैं। जैसे सबसे पहले जो आपका अंदर का अस्तर फेरिक ऑक्साइड है वो कार्बन से क्रिया करके कार्बन मोनोऑक्साइड बना लेता है। फिर प्यारे बच्चों ये जो आपका फेरिक ऑक्साइड है सिलिकॉन से क्रिया करके सिलिकेट बना लेता है, मैंगनीज से मैंगनीज ऑक्साइड बना लेता है। लेकिन ये जो आपका प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या है, ये आपका है फेरिक ऑक्साइड फास्फोरस से क्रिया करके फास्फोरस पेंटाऑक्साइड बना देता है और शुद्ध आयरन मिलता है। ये हमको मिल गया क्या, ये हमको मिल गया पिटवा लोहा, पिटवा लोहा पे मिल गया प्यारे बच्चों। लेकिन, लेकिन जो आपका एम एन ओ है ये एस आई ओ टू से क्रिया करके M N S I O three बनाता है, ठीक है। और पी टू ओ फाइव है ये, ये पुनः प्यारे बच्चों F E two O three से क्रिया करके धातुमल के रूप में अलग कर देता है। तो इसमें यदि धातुमल की यदि मैं क्रिया बता दूं तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, देखिएगा जो एम एन ओ है, एम एन ओ है प्यारे बच्चों, ये क्रिया करता है एस आई ओ टू से, तो ये बनाता है M N, M N S I O three, ये धातुमल बन गया। और आपका होता है F E two O three, ठीक है, और P two S five, P two O five phosphorus pentoxide, तो ये बनाता है P E P O four, यानी फेरिक फास्फेट, ये फेरिक फास्फेट बना लेता है और ये आपका बनता है फिर मैग्नेस सिलिकेट, ये अशुद्धि के रूप में अलग हो जाता है। तो आपको बस पेपर में कितना लिखना है, यदि क्वेश्चन आता है कि पिटवा लोहे के निर्माण विधि को आपको सचित्र वर्णन करना है तो बस इतना ही लिखना है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं प्यारे बच्चों। और आपको पता है कि Shiv Coaching Classes की तरफ से मात्र, अ, बहुत कम चार्ज पे आपको नोट्स प्रोवाइड कराया जाता है। यदि आपको भी लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट करना है। किस पर? छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट कीजिए और हैंड रिटन नोट्स प्रॉपर रूप से लीजिए। जैसा कि आपको दिख रहा है नोट्स में, ऐसे ही फिर बच्चों आपको हैंड रिटन नोट्स दिया जाएगा, तो आप लोग प्रॉपर तरीके से है ना अच्छे से तैयार कर सकते हैं। आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं इसी प्रकार अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।